हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त गुरमीत सिंह। नामर्दी का एक और नुस्खा लेके आया हूँ। 230 महारथी थ्री जो मेरा काम ख़त्म हो चुका है तो अब फटाफट मैं नामर्दी के एक से एक नुस्खे आपको बताने की तरफ आ चुका हूँ। सो दोस्तों, यह नुस्खा मैं उन दोस्तों के लिए लेके आया हूँ जो दोस्त हस्त मैथुन करके और अपनी ज़िंदगी का नाश मार चुके हैं और जो लोग ज़्यादा महंगी दवाइयाँ नहीं खा सकते और जो लोग, क्योंकि जितने भी मैं नुस्खे बनाता हूँ, पहले मैंने जितने बनाए हैं या मैं स्पेशली बताता हूँ कि यह नुस्खा आपने तीस पैंतीस साल से नीचे नहीं खा सकते। तो जो नुस्खा मैं आप बता रहा हूँ यह बीस साल तक के लोग भी खा सकते हैं, तो अपनी <clears throat> कमजोरी के हिसाब से। तो यह नुस्खा उन दोस्तों के लिए है जो दोस्त हस्त मैथुन मुठ मार कर और अपना वीर्य निकाल कर वीर्य कोश को कमज़ोर कर चुके हैं, जिनका वीर्य कोश काम नहीं करता, वीर्य वाहिनियाँ काम नहीं करती, यह उन दोस्तों के लिए मैं नुस्खा लेके आया हूँ। दोस्तों, इसी प्रकार का मैंने पहले भी एक नुस्खा डाला था, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें कम थी, तो यह नुस्खा उससे बढ़कर है। और यह नुस्खा आपको कोई भी हकीम आठ नौ हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये तक बनाकर दे सकता है। तो सिर्फ इसमें यह है कि यह सिवाय हकीम से कोई नहीं बना सकता। और जो दोस्त मेरे हकीमों ने, दोस्तों ने मेरे साथ कुश्ते बनाए हैं या जौहर उड़ाए हैं, वो शर्तियाँ बनाकर दें और मालिक उनको शिफा ज़रूर देगा। और जो मरीज को वो यह दवाई बनाकर देंगे वो उनको वाह वाही ज़रूर देगा। यह जो रोज योग है यह दोस्तों कमजोरी दूर करेगा। शरीर में कमजोरी आ चुकी है और पट्ठों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, बदन में दर्द रहता है, जहाँ जो दोस्त की शादी हो चुकी है लेकिन उन्होंने HASTH MAITHUN के कारण उनको जल्दी ही कमजोरी महसूस हो चुकी है और जब सेक्स करते हैं उसके बाद उनके बदन बिल्कुल स्थिर पड़ जाता है, यानी कि कमजोरी महसूस करता है और सुन, यानी कि उसका शरीर में दर्द महसूस होता है उसको। यह उन दोस्तों के लिए है। बहुत से दोस्त मुझे मैसेज करते हैं कि हकीम साहब ऐसी कोई चीज़ दें, मेरा बहुत वीर्य पतला है, मैं को रुकावट नहीं होती, तो शीघ्र पतन जल्दी होता है। मैं उन दोस्तों को यह समझाना चाहता हूँ और हकीम भाइयों को भी, सबसे पहले जो HASTH MAITHUN के कारण उसने वीर्य कोश में कमजोरी आ चुकी है, वीर्य वाहिनियाँ कमज़ोर हो चुकी हैं, जब तक वो मजबूत नहीं होंगी तो वीर्य रुकेगा कहाँ से। देखो, मैं एक सिंपल सा आपको समझाता हूँ। हर आदमी दवाई मांगने पे ही निर्भर रहता है, लेकिन दोस्तों वीर्य को जैसे बा-, मसाने बाथरूम की थैली होती है, वैसे ही उसमें बाथरूम पेशाब भरता है तो वो थैली फैलती है तो न-, दबाव आता है तो हमें पेशाब की महसूस होता है। तो जब तक नहीं करते, अगर रोक के रखता है तो दबाव आता जाता है, तो वो इसमें नफ्स में हल्का हल्का सा दर्द महसूस होने लग जाता है। तो जब हम पेशाब कर देते हैं तो पेशाब निकल जाता है। सो इसी तरह वीर्य कोश में वीर्य ठहरता है। वीर्य कोश में जो वीर्य कोश बोलते हैं हम, उसमें मनी ठहरती है, वीर्य कोश ठहरता है। तो फिर जब हम सेक्स करते हैं तो फिर वो ऐसे घूम घूम कर घूम घूम कर फिर लास्ट में निकलता है। तो जब वीर्य कोश कमज़ोर हो जाने के कारण वीर्य कोश ही वीर्य नहीं धारण करता, तो फिर तो वीर्य जो बनता है वो सीधा बाईपास लिंग में ही रहता है। अगर जितनी पीछे है उतना समय लगेगा, जितनी आगे आ गया उतना समय लगेगा। ऐसे जब सिरे पे होता है तो वो आदमी का निकल जाता है। ऐसे ही अगर फॉरेन मूवी देखी, कोई वीडियो देखी या मिस्त्री की तरफ ध्यान किया तो वो कतरे से आ जाते। आ क्यों जाते हैं कि वो जो वीर्य बन रहा है केवल नस में ही है और बाईपास काम कर रहा है। ये साधारण भाषा में मैंने आपको समझा दिया।
तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, सबसे पहले वीर्य को मजबूत करें, उसके वीर्य वाहन सॉरी वीर्य वाहनियाँ और वीर्य कोश को मजबूत करें और इंतशार पैदा फिर होगा। कुछ लोग ऐसा करते हैं, इसको वीर्य बाहर निकलता है तो उसको ठंडी दवाइयाँ देते हैं। चंद दिनों के लिए उसका वीर्य में शांति हो जाती है, वीर्य चाहे कम ना निकले, लेकिन बाद में वैसे कि वैसे ही हैं वो लोग। हजारों लाखों रुपये उन्होंने खाली उजाड़ दिए, लेकिन कुछ अरसे तक जब तक दवाई खाते हैं वीर्य रुकता है, लेकिन फिर निकलने लग जाता है। कारण क्या है कि वीर्य को धारण करने वाली जो वीर्य वाहिनियाँ हैं वो तो कमज़ोर हैं, उनको ताकतवर किया करें। उसके बाद उसको रोकने के लिए कोई चूर्ण वगैरह या सफ़ेद मूसली सतावर ऐसी जो भी आप बनाते हैं या मैंने बताए वो देंगे तो काम करेंगे। और दूसरा, कोई ज़्यादा मरीज आ जाता है उसके लिए साथ के साथ वो चलाएं, साथ के साथ वीर्य कोश और वीर्य वाहिनियों को ताकत देने की दवाई चलाएं, तो फिर वो उसको कंप्लीट आराम आ जाएगा। सो दोस्तों, यह अब मैं आपको बताता हूँ, जो दोस्त के वीर्य वाहिनियाँ कमज़ोर हैं, ढीलापन आ चुका है, मुठ मार कर उन्होंने अपना शरीर का नाश मार दिया है, लिंग छोटा हो चुका है। लिंग का भी अब ये देख लो, जब लिंग है, लिंग के बीच में स्टेप होते हैं ये इसको बैठने के लिए, तो जब लिंग के अंदर ब्लड भरता है तो जैसे जैसे भरता जाता है वो स्पेज खुलते जाते हैं और लिंग लंबा होता जाता है। जब वो फिर हस्तमैथुन करने से जब उसमें नुकसान आ जाता है तो वो जो फैल नहीं पाती, वो वो सुकड़ी रहती है, जितनी लंबाई है उतनी बाहर निकल जाती है। तो जब अंदर से ताकत मिलेगी तो फैलनी शुरू होगी। तो ये थोड़ा सा समझ में रखें। तो फिर लोग क्या बोलते हैं कि हमारा लिंग छोटा हो चुका है, तो उसका कारण ये होता है, जब अंदर से खून का प्रेशर लिंग में पूरा भरने लग जाएगा तो फिर लिंग को में तनावट आएगी, तो वो लिंग बड़ा होना अपने आप शुरू हो जाता है। लोग बोलते हैं कोई तिला बता दो जी मेरा लिंग लंबा करने के लिए। भाई लिंग लंबा, अब एक बल्ब ले लो आप, ठीक है, ये आप मान लो एक बल्ब है, ट्यूब है, तो इसके ऊपर चाहे मखमल का कपड़ा लगाओ, चाहे हज़ार रुपये मीटर वाला लगाओ, चाहे पचास हज़ार रुपये मीटर का कपड़ा मारो, इसको ऊपर से जितना मर्जी साफ करो, ये कोई काम नहीं करेगा। जब पीछे से हम स्विच ऑफ करेंगे और इसमें बिजली आएगी तो यह एक जगमगा जाएगा, चाहे इसके ऊपर ऊपर निशान भी लगाओ, मिट्टी भी लगी हो, फिर भी यह रोशनी देगा। अगर किसी के समझ में ये मेरी समझाने वाली आई हो तो वो फ़ायदा उठा सकता है। कारण ये है, जब तक अंदर से जोश नहीं है, अंदर से ताकत नहीं है, बाहर कुछ भी लगाने से मेरे भाइयों कुछ फ़ायदा नहीं होता। पैसे वैसे ना उजाड़े, ऐसे ना भागे दौड़े। ठीक है जी। अब मैं आपको समझाता हूँ नामर्दी का नुस्खा, कमजोरी का नुस्खा, बदन में दर्दों का नुस्खा एक ही काम करेगा। और जिन दोस्तों के मुठ मारने के बाद नामर्दी आने लग चुकी है, बिल्कुल नामर्द नहीं ठीक होगा, उसको लंबे असर अरसे तक खानी पड़ेगी। तो जो जिनको नामर्दी आने लग चली है, ढीलापन हो चुका है, उनको यह गारंटीड से काम करेगा और थोड़ा लंबा खाएंगे तो नामर्दी ठीक कर देगा बिल्कुल। सो दोस्तों, इसके लिए आपने क्या लेना है, नंबर वन, एक ग्राम। देखो, मैं जो ये नुस्खे के लिए दोबारा मेरे से कोई पूछेगा तो मैं उसका नंबर ब्लॉक कर दूंगा। कारण इसलिए कि मैं पूरा समय देता हूं आपको समझाने के लिए। फिर भी कोई पूछेगा जी आपने बताया था, मेरे को ये नहीं पता लगा कि वो कितना लेना है, ठीक है जी। जहाँ कोई ये बताएगा इसमें मैं ये शामिल कर लूँ, भाई जैसा मैंने बताया वैसा ही बनाए। अगर आपको कोई चीज़ नहीं मिलती तो उसको ना बनाए, ठीक है जी। एक ग्राम, ठीक है जी, एक ग्राम जोहर संखिया, जोहर सुम्मल फार। जोहर बनाने मैंने बता दिए हैं, जो आज पहली बार देखेंगे वो मेरे पीछे चैनल में देख लें जोहर कैसे उड़ाए जाते हैं। जोहर सुम्मल फार, जोहर संखिया एक ग्राम, दस ग्राम कुचला मुतब्बर, जो कुचला हम मुतब्बर करते हैं वो वो उसका भी सबको पता होता है। दस ग्राम नहीं सॉरी दस ग्राम काली मिर्च और कुचला मुतब्बर दो ग्राम, दो ग्राम लेना है। अगर गर्मियाँ हो तो एक ग्राम, अगर सर्दियाँ हो तो दो ग्राम। यह दोबारा मैं आपको बताऊँ, इसमें बोलने में गलती होगी। कुचला मुतब्बर आपने दो ग्राम लेना है अगर सर्दियों में खाना है, अगर गर्मियों में खाना है तो एक ग्राम, एक ग्राम जोहर संखिया, एक ग्राम कुचला मुतब्बर, दस ग्राम काली मिर्च, बीस ग्राम शिलाजीत शुद्ध की हुई। शिलाजीत को शुद्ध करते हैं बाज़ार से जो अगर पत्थर मिले, अगर आप कंपनी की ले रहे शुद्ध तो दूसरी बात है, अगर नहीं ले रहे तो कंपनी की वो जो आप पत्थर नुमा लेके आएंगे या कोई भी लेके आते हो, उसको दस गुना पानी डालकर कपड़े में कढ़ाई में उसको उबालें। जब उबल जाए तो किसी बर्तन पे कपड़ा रख के और उसमें वो पानी को उगेल दें, कपड़े से छान लें, फिर इसको कढ़ाई में गर्म करके ऐसी चीज़ बना लें, ठीक है। अगर आप चाहें तो लिक्विड भी डाल सकते हैं, गाढ़ी होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों दो रती, ठीक है जी, दो रती सिंगरफ का कुश्ता। अगर जो जिन हकीमों ने मेरे साथ बनाया हुआ है कोई सा भी, वो दो रती डाले। अगर कोई बाज़ार से लेता है तो वो दस ग्राम डाले, वो भी अच्छी कंपनी का डाले। तो दस ग्राम इसमें लोह भस्म सहस्त्र पुटी। अब अपने इंडिया में सबको पता सहस्त्र पुटी लोह भस्म मिल जाती है, लेकिन कुछ दोस्त मेरे पाकिस्तान से बोलते हैं कि हमें सहस्त्र पुटी लोह भस्म का समझ नहीं आई। तो दोस्तों सहस्त्र पुटी लोह भस्म को होती है कुश्ता फौलाद। कुश्ता फौलाद जो एक बार हम कुश्ता करते हैं, जैसे हमने फौलाद ले लिया, उसको किसी जड़ी बूटी में किया तो उसको आग दी तो वो कुश्ता फौलाद हो गया। फिर उस कुश्ते फौलाद को फिर दोबारा किसी जड़ी बूटी में खरल करके टिक्कियाँ बनाकर फिर आग देते हैं, फिर निकाला, फिर आग दी, फिर निकाला, फिर आग दी। ऐसे जब हम सौ बार पुट देते हैं उसी कुश्ते को तो उसको बोलते हैं सतपुटी। अगर हज़ार बार देते हैं तो है सहस्त्र पुटी। तो कुश्ता फौलाद जो एक हज़ार बार कुश्ता किया हो वो लेना है। ऐसे कुछ ये हमारे पास कुश्ता है, इसका कलर इस प्रकार आता है, डार्क, बिल्कुल लाल से आगे वाला डार्क कलर का कुश्ता फौलाद बनता है, सहस्त्रपुटी, जिसको सहस्त्रपुटी बोलते हैं। किसी दिन इसका भी कभी समय मिला तो ये फार्मूला भी बताऊंगा, बताना। तो अभी आप बाज़ार से ले सकते हो। ये मैंने इसलिए दिखाया है कि कुछ लोगों को समझ नहीं आती तो ये समझ लेंगे। ये कुश्ते फौलाद आपने एक तोला डालना है, ठीक है जी। दस ग्राम, दस ग्राम कुश्ता फौलाद सहस्त्रपुटी, लो भस्म भी बोलते हैं इसको, ठीक है जी। ये देखो लिखो, दो तोले बीस ग्राम शिलाजीत, एक दस ग्राम अफीम मुसफ़्फ़ा की हुई जिसमें नशा ना हो। अफीम मुसफ़्फ़ा करते हैं जिनके पास मिलती हो, तो अफीम को भी लेकर ऐसे ही दस गुना पानी डालें और उसको उबाल कर कपड़े से छान लें, छान कर उसको गाढ़ा करें। जब वो गाढ़ी नुमा में आ जाए उसको खरल में लेके आए। खरल में जितनी आपकी अफीम है उससे दो गुना ज़्यादा अदरक का रस डालें, फिर उसको खरल करें। खरल करके जब वो सूख जाए दोबारा फिर उतना अर्क डालें।
फिर सूख जाए। इस प्रकार सात बार उसमें अर्क थोड़ा थोड़ा डालकर तो खरल करते जाएं। जब यह आपकी सात बार उसमें रस डलने के बाद वो टाइट नुमा चीज़ हो जाएगी तो फिर वो आपकी मुसफ़्फ़ा अफ़ीम हो चुकी है। तो ये पंसारी से भी आपको कहीं से मिल सकती है। यह ना मिले तो इस प्रकार बनाएं। तो यह दस ग्राम अफ़ीम डालकर तो हल्का सा हल्का सा इसमें शहद लगाएं अगर ज़रूरत पड़े तो। अगर आपकी यह थोड़ी लिक्विड भी रह जाएगी तो कोई बात नहीं, अगर आपकी अफ़ीम भी थोड़ी लिक्विड रह गई है तो इसकी गोलियां ऑटोमेटिक ही बन जाती हैं। फिर भी अगर थोड़ी ज़रूरत पड़े तो एक दो बूंद या चार बूंद शहद की लगाकर बारीक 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 गोलियां बनाएं। मूंग के, जिसको हम पंजाबी मोठ का दाना बोलते हैं, माश के दाने जितनी गोली बनाएं। यह गोली रोज़ सुबह मक्खन मक्खन मलाई में रखकर खाएं, ऊपर से दूध पिएं, घी डाला हुआ, और दिन में अच्छा दूध घी का प्रयोग करें। तो चंद दिनों में चंद दिनों में यह आपके नफ्स में और आपके शरीर में ताकत भरनी शुरू कर देगी। और साथ में कोई तिला प्रयोग करें। ठीक है जी। तो दोस्तों यह नुस्खा मैंने आपको बता दिया है, इसको बनाएं और ज़िंदगी में दोबारा गलत काम ना करें। जिसको भी आप नुस्खा दें उनको यह हिदायत दें कि ये एक बार प्रयोग करी हुई चीज़ गंदे हाथों से HASTH MAITHUN की हुई आपको कहाँ तक लेके आई है, यह आपका सारी ज़िंदगी पेंडा नहीं छोड़ने वाली। तो इसलिए एहतियात से दवाई खाते रहें और परहेज करें और ज़िंदगी को अच्छी तरह से गुजर बसर करें। तो दोस्तों मेरे चैनल को शेयर लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।